Hello everyone, welcome back to our channel Rukshar Libaas design. So guys, यहाँ पर trouser के लिए हमने टू मीटर फैब्रिक लिया है और ये हमारा फैब्रिक टू फोल्ड है और इसकी जो लेंथ है रेडी वो थर्टी एट इंच रहेगी, माइनस इसमें से हम फोर इंच करेंगे। बॉटम हम अलग से इसमें डिज़ाइन बनाएंगे। यहाँ पर वेस्ट है, जो हमारी विड्थ है वो इलेवन इंच है, इलेवन इंच पर मार्क करेंगे।
वेस्ट हिप साइज है thirty six inch, thirty six inch को फोर से डिवाइड करा आया नाइन इंच प्लस टू इंच यहाँ पर हमने मार्जिन को ऐड किया है, वो आ जाता है इलेवन इंच।
यहाँ से हम बेल्ट के लिए टू इंच पर मार्क करेंगे इस तरीके से।
लाइन को स्ट्रेट कर लेंगे। लाइन को स्ट्रेट करने के बाद
क्रोच लेंथ लेंगे। क्रोच लेंथ है इलेवन इंच, इलेवन इंच पर मार्क करेंगे और यहाँ से हम लाइन को स्ट्रेट कर लेंगे इस तरीके से। लाइन को स्ट्रेट करने के बाद then यहाँ से हम यहाँ से हम आगे की तरफ टू इंच पर मार्क करेंगे इस तरीके से। मार्क करने के बाद और यहाँ से बीच में से हम इसमें सेंटर पॉइंट निकालेंगे तो ये हमारे थर्टीन इंच विड्थ है, तो इसका हम सेंटर पॉइंट निकालेंगे वो आ जाता है six point five inch. Six point five inch पर मार्क करेंगे और यहाँ से हम बीच में से स्केल को रखते हुए बीच में लाइन काट लेंगे इस तरीके से। बॉटम है हमारा,
बॉटम है सिक्स इंच और यहाँ हम दोनों साइडों में से थ्री थ्री इंच पर मार्क करेंगे।
यहाँ से हम डेढ़ इंच पर कर देंगे इस तरीके से। कर्व देने के बाद शेपर की हेल्प से हम मार्किंग करेंगे इस तरीके से। दोनों साइडों से हम इसी तरीके से मार्किंग कर लेंगे। मार्किंग करने के बाद सेम इसी तरीके से हमें मार्किंग के ऊपर कटिंग करनी है। I hope आपको हमारी वीडियो पसंद आए। प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इधर की साइड से भी सेम मार्किंग के ऊपर ही कटिंग करनी है और कटिंग करने के बाद ऊपर से भी अलग कर देंगे।
ये हमारा बैक पार्ट है। बैक पार्ट के ऊपर हम फ्रंट पार्ट को रखेंगे।
देन इसके बाद यहाँ पर हम टू इंच पर मार्किंग करेंगे। इसी तरीके से हमें नीचे तक मार्किंग करनी है टू इंच पर, और आप चाहें डेढ़ इंच पर भी मार्क कर सकते हो, बट मैंने यहाँ पर टू इंच पर मार्क किया है। और यहाँ से हम शेप दे देंगे इस तरीके से, और सेम इसी तरीके से यहाँ पर हम मार्किंग कर लेंगे एज it is. और सेम हम मार्किंग के ऊपर इसकी कटिंग कर लेंगे। अब हम इधर की साइड से मार्किंग के ऊपर कटिंग करेंगे। कटिंग देन इसके बाद यहाँ से हम दोनों के आसन के स्टिच कर लेंगे। ये आप देख सकते हो, ये हमारे टू पार्ट हैं, फ्रंट और बैक पार्ट। दोनों पैनल के आसन को हम स्टिच कर लेंगे इस तरीके से। स्टिच करने के बाद ये आसन हमारे स्टिच हो गए हैं और इसको हम ओपन करेंगे इस तरीके से। इसके ऊपर से हम फ्रंट पार्ट को रखेंगे। दोनों साइडों से हम इसमें स्टिच लगा देंगे इस तरीके से, और सेकंड तरफ से भी हम इसमें स्टिच लगा देंगे इस तरीके से। स्टिच लगाने के बाद अब हम बॉटम में डिज़ाइन बनाएंगे। के लिए यहाँ पर हमने जो फैब्रिक की विड्थ ली है वो साढ़े एट इंच ली है, और इस तरीके से हमें फैब्रिक पर अटैच करना है और अटैच हमने कर दिया है। अब इसको अंदर की साइड इस तरीके से फोल्ड करते हुए हमें फैब्रिक को स्टिच करना है इस तरीके से, और इसके ऊपर हम सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगाने के बाद आप देख सकते हो हमने इसमें फिटिंग भी लगा दी है और बेल्ट को भी हमने फोल्ड कर लिया है। फोल्ड करने के बाद अब यहाँ पर हमने इलास्टिक की लेंथ ली है। इलास्टिक की जो लेंथ है वो ट्वेंटी सेवन इंच है और हम पिन की हेल्प से इसमें इलास्टिक को टर्न करेंगे
इस तरीके से। और यहाँ से हमने बेल्ट को टू इंच ओपन रखा है। इसके अंदर हमें इलास्टिक को डालना है और इस तरीके से हमें इलास्टिक को पीछे की साइड खींचते जाना है और आगे की साइड हमें डालते जाना है। और यहाँ से हम दोनों को स्टिच कर लेंगे इस तरीके से। स्टिच करने के बाद इसमें हमें ऊपर सिलाई लगा देंगे इलास्टिक में, जिससे कि हमारी इलास्टिक पलटे नहीं। और ये हमारा trouser आफ्टर स्टिच हो गया है। I hope आपको हमारी वीडियो पसंद आए और आप देख सकते हो इस तरीके से हमने इलास्टिक को डाल दिया है। सो गाइस, I hope आपको हमारी वीडियो पसंद आए। प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.